लगादार तीसरी बास तीर और स्वर्ष्ट बहुमत की सरकार बनाई के छेद असक बात ऐसा हुआ है एसा समय में जो भारत के लोगों की अकांखाएं सर्बच श्तर पर है लोगों ने मेरी सरकार को लगतार तीसरी बार भरोस आ जाताया भारत के लोगों को ये पूर्ण विश्वासे की उनके अकांखाएं सिर्फ मेरी सरकार ही पूरा कर सकती है इसलिए इसलिए दोहजार चुबिस का ये चुनाओ नीती, नियत, नीश्टा और निर्नयों पर विश्वास का चुनाओ रहा है मजबूत और निर्नायों सरकार में विश्वास सुशासन, स्तिर्था और निरंतरता में विश्वास इमांदरी और कडी मेहनोत में विश्वास सुरख्या और समुरुधी में विश्वास सरकार की गेरंटी और डेलिवरी पर विश्वास विक्षित भारत के संकल्प में विश्वास मेरी सरकार ने दोस बर्सों से सेवा और सुशासन का जो मिशन जलाया है यह उस पर मुहर है यह जनादस है कि भारत की विक्षित बनाने का काम बिना रुके चलता रहे और भारत अपने लोख्यों की प्राप्त करते है 18 लख्यों कई मायनों में एक अइतिहासी लख्यों है यह लख्यों अमुरुत काल के शुरुवाती बर्सों में गठित हुई है यह लख्यों देश के संभिधान को अपनाने के पचस्तरी में बर्सों की भी साखी बनेगी मुझे विश्वा से कि इस लोखस्वा में जनकुल्ना के फोसलों का नभीन अध्धाय लिखा जाएगा आगामी सुत्रों में मेरी सरकार अपने इस कार्यकाल का पहला बजेट पेश करने जा रहे हैं यह बजेट सरकार की दूरगामी नितियों और फिचरिस्टिक भीज़न का एक प्रभावी दोस्ताबेज होगा इस बजेट में बड़े अर्थिक और समाजिक निल्रोयों के साथ ही उनेक एतिहासी कदम भी देखने को मिलेंगे भारत के तेज विकास की जोन अकंखाओं का पूरा करने के लिए रीफर्म्स की गोति आप और तेज की जाएगी